तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज आप लोगों का उत्तरकाशी का अंतिम भाग आएगा, इसके बाद हम अगले ज़िले की शुरुआत करेंगे और अगले ज़िले के तहत जो भी मैं लाऊंगा मैं कोशिश करूंगा जो कल और परसों यानी दो इस वीकेंड में, मतलब इस हफ्ते दो दिन बचे हैं आपके, उसमें कोशिश करूंगा कोई एक ऐसा ज़िला पकड़ के जो दो दिनों में आपका कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो हम लोग आज शुरुआत करेंगे उत्तरकाशी के अंतिम भाग की, यानी उत्तरकाशी का चौथा पार्ट। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों की ये सीरीज समझ आ रही होंगी और आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ही क्या होगा, फायदेमंद सिद्ध होगा जब आप लोग एग्जाम में बैठेंगे। ये मान के चलिए टोटल उत्तराखंड के क्वेश्चनों का पचास प्रतिशत भाग मैं हमेशा से कह रहा हूँ इसी जिला सीरीज के अंदर से आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। बशर्ते आप लोग उसको रिवाइज कर रहे होंगे, आप लोग उसको अपने स्तर से घर पर तैयार भी कर रहे होंगे। साथ ही साथ परीक्षावाणी का जो मैं आप लोगों को होमवर्क देता हूं, अगर आप लोग उसको फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल खुद ही अब क्या होने लग गया होगा, इंक्रीज होने लग गया होगा। तो उसी क्रम में आज आपका जो होमवर्क होगा, आप लोग परीक्षावाणी का जो ऐतिहासिक उत्तराखंड है यानी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है उत्तराखंड की, जिसमें उत्तराखंड का इतिहास दिया है, शायद संभवतः तीसरे नंबर का वो चैप्टर होगा, तो उसको आप तैयार करेंगे और आपको वो बहुत ईजी भी पड़ेगा क्योंकि बहुत से लोगों ने ऑलरेडी वो तैयार कर लिया होगा, बहुत से लोगों ने उत्तराखंड हिस्ट्री की मेरी वीडियोस देख ली होंगी, तो वो आपका चैप्टर बहुत क्या पड़ेगा, आपको आसान पड़ेगा। साथ ही साथ आज आपको हिंदी में जो संधि वाला चैप्टर है उसको रिवाइज करना है, ठीक है। यानी संधि के उसने पांच प्रकार दे रखे हैं, उसको आप बहुत सही तरीके से रिवाइज करेंगे। और जो आज की क्विज होगी आपकी टेलीग्राम पे, वो शाम को संधि चैप्टर से ही होगी, जो मैंने आपको पढ़ाई भी है, आप लोग उसको रिवाइज भी करेंगे और उसको आज शाम तक तैयार कर लेंगे। और होमवर्क के रूप में जो आपको नोट्स बनाने हैं वो उत्तराखंड की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि यानी उत्तराखंड के इतिहास का बनाना है, और वो आपने बनाया भी होगा ऑलरेडी, ठीक है। देखिए हम लोग आज अंतिम भाग की ओर जाते हैं और जैसा मैंने कल कम्युनिटी टैब में भी पोस्ट किया था, आप लोगों की इन क्लासेस के बाद यानी जिला सीरीज जब मैं कंप्लीट कर लूँगा तो उत्तराखंड की जो नंबर ऑफ क्लासेस है उसका नंबर गिर जाएगा हफ्ते में, यानी हो सकता है सिर्फ दो ही दिन आपको उत्तराखंड देखने को मिले, फ्राइडे और सैटरडे को। बाकी के तीन दिन आपको जो जीएस की क्लासेज आपकी हैं जो रुकी पड़ी हैं उसका नंबर बढ़ाया जाएगा और साथ ही साथ हिंदी का नंबर भी बढ़ाया जाएगा। जैसे ही आप लोगों की हिंदी कंप्लीट हो जाएगी, आपकी रीजनिंग और कंप्यूटर का नंबर बढ़ाया जाएगा जीएस के साथ, और साथ साथ ही उस टाइम तक उत्तराखंड भी आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जिला सीरीज का अंतिम, मतलब ये जो उत्तरा उत्तरकाशी सीरीज का अंतिम भाग देख रहे हैं वो हम लोग करेंगे। आप लोग हेडिंग डाल लीजिए उत्तरकाशी के प्रमुख मंदिर। क्या डालोगे, उत्तरकाशी के प्रमुख मंदिर। अब मंदिर से समूह से क्वेश्चन आता है पेपरों में, इसीलिए मैं आप लोगों को ये मंदिर, अब देखिए बहुत आप लोगों के लिए चीजें आसान होने लग गई हैं। जिस जो आप लोग क्या करते थे वन लाइनर के रूप में बनाते थे वो आपको इजी पड़ गया। दूसरी बात एक और चीज़ कहूँगा, यमुनोत्री मंदिर के निर्माण को लेके जो आप लोगों के बीच संशय बना हुआ है, जो कंफ्यूजन है, ईयर की कोई पुख्ता जानकारी नहीं है उसकी, ठीक है।
अब आप कहोगे सर इस किताब में ये दिया है, इस किताब में, जब तक बुक ऑथेंटिक नहीं होगी तो मैं भी यहाँ से आपसे नहीं कह सकता हूँ, ठीक, कि कितने में हुआ था। परीक्षावाणी जो 1919 दिया था वो लगता नहीं है कि 1919 होगा, क्योंकि जो प्रताप से या तो प्रताप शाह ने नहीं किया होता तब तो हम लोग कहते कि 1919 हो सकता है। अब जो ज़्यादातर किताबें दे रही हैं इसका निर्माण प्रताप शाह ने किया था, वैसे कभी पूछेगा नहीं, ये तो विवादित है क्योंकि स्पष्ट जानकारी है नहीं। तो यमुनोत्री के जो सन को लेकर उसको स्किप करते ही चलना, एग्जाम में आएगा नहीं आपका क्वेश्चन, ठीक। देखिए हम लोग इसके प्रमुख मंदिर देखते हैं। पहला आप लोगों को पता है इस इलाके में कौन सा मंदिर है, यहाँ पे आप लोग दिखाओगे यमुनोत्री दिखा दोगे और इधर आप लोगों को गंगोत्री दिखाना है। और ध्यान रखना जो गंगोत्री है चार धामों में, जैसे यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ जो आपका आता है पश्चिम से पूर्व की ओर, तो उसमें गंगोत्री जो है सबसे कम ऊंचाई पर स्थित धाम है, ये भी याद रखना। तो पहला क्या लिखोगे, यमुनोत्री लिखोगे, पहला मंदिर उत्तर यहाँ। दूसरा क्या लिखोगे, गंगोत्री। क्या लिखोगे, गंगोत्री। देखो जो यमुनोत्री है वो इस इलाके में है, यहाँ कहीं पे है यमुना नदी के तट पे, और यहाँ पे कौन सा भागीरथी नदी के आसपास गंगोत्री आपका। और ये गंगोत्री के नीचे एक फैक्ट्री लिखो, चारों धामों में सबसे कम ऊंचाई पर स्थित धाम, चारों धामों में, चार धाम पता ही है आपको, सबसे कम ऊंचाई पे, सबसे कम ऊंचाई पे, यानी समुद्र तल से इसकी हाइट जो है सबसे कम है चारों धामों में। यानी जो यमुनोत्री, यहाँ पे गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ चार धाम है, उनमें सबसे कम हाइट पे समुद्र तल से यही है। अगर पूछता है आप लोग गंगोत्री करना। अब आप लोग क्या करेंगे, स्मार्ट वर्क के तहत आप लोगों के अंदर एक क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि सबसे ज्यादा हाइट पे कौन सा है, उसको आप लोग सर्च कर लेंगे। नहीं आएगा तो मैं तो पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, आगे की वीडियोस का वेट कीजिए। देखिए गंगोत्री, यमुनोत्री, जो उत्तरकाशी का इलाका है, यानी इस इलाके में मैंने आपको उत्तरकाशी बताया था यहाँ कहीं पे, तो इसी के आसपास जब भागीरथी नदी बहते आती, उसी नदी के तटों के आसपास दो मंदिर यहाँ पे बहुत फेमस है। एक यहाँ पे आप लोग दिखा दीजिए विश्वनाथ मंदिर इस वाले इलाके में, और उससे जस्ट पहले दिखा दीजिए परशुराम मंदिर। तो अगला मंदिर आप लोग दिखाएंगे विश्वनाथ मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, और उसी के जस्ट बगल में आप दिखाएंगे परशुराम मंदिर, परशुराम मंदिर। देखिए यहाँ पे कहीं पे आपको दिखाना है विश्वनाथ मंदिर, उसी से जस्ट पहले आपको क्या दिखाना है परशुराम मंदिर। ये दोनों के दोनों उत्तरकाशी के जिला मुख्यालय के ही आसपास हैं। यहाँ आपको दिखाना है गंगोत्री, यहाँ आपको दिखाना है यमुनोत्री। इन मंदिरों के अलावा यहाँ पे कुछ अन्य मंदिर है, उसकी लोकेशन देखना बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है, उसके नाम लिख लीजिए कुछ अन्य मंदिरों के। उसी में एक आता है आपका दुर्योधन मंदिर। क्या आता है? दुर्योधन मंदिर, दुर्योधन मंदिर।
दुर्योधन मंदिर के अलावा यहाँ पे एक दत्तात्रेय मंदिर भी पड़ता है उत्तरकाशी जिले में, ठीक है। अगला क्या लिखोगे, इसको इरेज कर रहा हूं, दत्तात्रेय मंदिर, दत्तात्रेय, दत्तात्रेय मंदिर। अब देखिए जो हम लोगों ने कल क्लास पढ़ी थी उसमें एक मेला छूट गया था आपका, बहुत प्रचलित मेला बिसु मेला, ठीक है। वो भी आप लोग नोट कर लीजिए, पेपर में पूछता है कि बिसु मेला कहाँ होता है, तो आप लोग उत्तरकाशी बता देना, वो बहुत फेमस है, उसको इंपॉर्टेंट भी कर देना। बिसु मेला भी लिख लीजिए, जब इतना लिख ही लिया तो बिसु मेला, बिसु मेला बहुत फेमस भी है उत्तरकाशी, और इसको इंपॉर्टेंट भी कर देना साथ साथ ही। मेले पे लिखना, आप जहाँ पे आप लोगों ने मेला लिखा है वहाँ वहीं पे लिखना है इसको। बिसु मेला कहाँ होता है, उत्तरकाशी, बहुत फेमस मेला है बिसु मेला उत्तरकाशी। देखिए दुर्योधन मंदिर, दत्तात्रेय मंदिर भी कहाँ है अपने आप में, उत्तरकाशी में। इसके अलावा कुछ और मंदिर यहाँ पे देखेंगे, कुट्टी देवी का मंदिर है, एक कंडारा मंदिर है और एक पौखू देवता का मंदिर है। तीन मंदिर और लिख लीजिए, कुट्टी देवी का मंदिर, कुट्टी देवी, एक कंडारा मंदिर, कंडारा मंदिर, एक पौखू देवता का मंदिर, पौखू देवता मंदिर। इनमें देखिए आप लोगों के क्या क्या फेमस है। एक विश्वनाथ मंदिर आपसे पूछा जाता है, गंगोत्री यमुनोत्री तो बेसिक है, वो तो सभी को पता है। विश्वनाथ मंदिर और परशुराम मंदिर संभवतः आपसे पूछा जाएगा, वरना सबसे फेमस यहाँ पे विश्वनाथ मंदिर, ये इसी से संबंधित क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलता है। लेकिन अब एग्जाम है, कोई भरोसा नहीं है, तो हम लोगों को ये भी देखना है कि दुर्योधन मंदिर, दत्तात्रेय मंदिर, कुट्टी देवी मंदिर, कंडारा मंदिर और पौखू देवता का मंदिर भी अपने आप में कहाँ स्थित है, उत्तरकाशी में। आप सब लोग नोट कर लीजिए, दुर्योधन मंदिर, दत्तात्रेय मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, कुट्टी देवी मंदिर, कंडारा मंदिर और पौखू देवता का मंदिर, ये सब के सब कहाँ स्थित है, उत्तरकाशी में स्थित है। अब बात आती है यहाँ से जो मतलब ये मंदिर हैं, इसके अलावा यहाँ पे कुछ संस्थान वगैरह भी होंगे, जैसे हमने अदर डिस्ट्रिक्ट में पढ़े थे। तो जो संस्थान की बात है, जो यहाँ पे इंस्टीट्यूट्स हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक। यहाँ पे जो है एक तो है नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, एक लिख लीजिए आप नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, ये बहुत फेमस है, नेहरू पर्वतारोहण रोहण संस्थान। ये कहाँ है अगर आपसे पूछता है, आप लोग सीधे बता देना उत्तरकाशी। और इसकी स्थापना कब हुई थी, 1965 में। देख लीजिए नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ है स्थित है, उत्तरकाशी में, और इसकी स्थापना कब हुई थी पूछता है तो 1965 में। और जो ये नेहरू पर्वतारोहण है, ये अपने आप में जो पर्वतारोही होते हैं, जो उसको क्या करता है, ट्रेनिंग वगैरह दिलाने का काम भी यहाँ पे होता है। यानी ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसको भी इंपॉर्टेंट कर देना कि नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ है, आप बताओगे उत्तरकाशी में। और ये कब बना था अगर आपसे पूछता है, आप बताओगे 1965 में। एक ये है। दूसरा यहाँ पे एक हिमालयन संग्रहालय, हिमालय संग्रहालय नहीं हिमालयन संग्रहालय करना है, ठीक है। देखो हिमालयन संग्रहालय, हिमालयन संग्रहालय, ये भी 1965 में बना था। ये भी कहाँ है? उत्तरकाशी में। तो दो यहाँ पे संस्थान टाइप के दिखेंगे आपको, संस्थान या संग्रहालय। एक का नाम है नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, वो कब बना था? 1965 में उत्तरकाशी में है। और दूसरा हिमालयन संग्रहालय है, वो कहाँ है? 1965 में उत्तरकाशी में ही आपको ये दोनों चीजें देखने को मिलती हैं। अब जब मैंने आपको यहाँ पे वाटरफॉल वगैरह पढ़ाई तो एक मिस हुआ था, उसको आप लोग लीजिए शंखधारा वाटरफॉल, वो भी कहीं यहाँ पे है। जो ये परशुराम मंदिर है इसी से कहीं आसपास ही वो पड़ता है, उत्तरकाशी से नजदीकी है तो ज्यादा दूर नहीं होगा। उसका नाम लिख लीजिए शंखधारा वाटरफॉल, शंखधारा वाटरफॉल, नोट करके लिख देना इसको, शंखधारा वाटरफॉल। ये भी कहाँ है पूछता है उत्तरकाशी में। कहाँ है? उत्तरकाशी में। जो ये पढ़ने का तरीका है जिला सीरीज, ये सबसे बेस्ट तरीका है, ठीक है, क्योंकि एक दौर ऐसा आएगा आप लोगों के एग्जाम में, एग्जामिनर को क्वेश्चन मिलेंगे ही नहीं, क्या पूछूं, तो वो उस बात उस टाइम पे क्या करेगा, आपकी समझ पे आधारित क्वेश्चन पूछेगा, पूछ देगा। देखो आप लोग पढ़ते रहेंगे चारों धामों के नाम, सबसे पश्चिम का पूछ देगा, सबसे पूर्व में पूछ देगा, कभी पूछ देगा ये किस नदी के तट पे, ये आपको किताबों में स्पष्ट लिखा नहीं मिलेगा। ये सिर्फ आपकी समझ कैसी है, आपकी अंडरस्टैंडिंग कैसी है, आप कितना मैप को देख के ऑब्जर्व करते हैं, इन चीजों पे आधारित जब से क्वेश्चन पूछना शुरू करेगा। मान के चलिए जब पहली बार ऐसा पैटर्न आएगा 90% लोग बेहोश हो जाएंगे वहीं पे, और 10% जो इस प्रकार से स्मार्ट स्टडी करते हैं वही उन एग्जाम को क्या कर पाएंगे, क्रैक कर पाएंगे। देखें तो ये शंखधारा वाटरफॉल कहाँ है स्थित है पूछता है आपसे, तो आप लोग सीधे सीधे बताएंगे इसको कि ये उत्तरकाशी में है। अब आते हैं यहाँ पे संबंधित खनिज। खनिज वगैरह यहाँ पे उत्तरकाशी में बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि एक तो ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई वाले इलाकों में अधिकांश इलाका है जो इसका ये वाला है, ये कौन सा बर्फीला इलाका है, तो कुछ खनिज यहाँ पे मिलते हैं। इसमें से एक प्रमुख खनिज यहाँ पे स्लेट से है। खनिज में लिख लीजिए प्रमुख कौन सा यहाँ पे जो पाया जाता है, प्रमुख स्लेट्स। यहाँ पे प्रमुख जो खनिज पाया जाता है वो कौन सा है, यहाँ पे एक स्लेट्स पाया जाता है। और इसके अलावा जो यहाँ पे अन्य रूप में कुछ मात्रा में लिख लीजिए सीसा, कुछ मात्रा में सीसा भी इस जिले में मिलते हैं। क्या लिखोगे, कुछ मात्रा में सीसा यहाँ पे पाया जाता है। तो प्रमुख खनिज यहाँ पे कौन सा है, स्लेट्स है, और कुछ मात्रा में यहाँ पे क्या मिलता है, सीसा मिलता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को उत्तरकाशी के मंदिर हो गए, कुछ खनिज हो गए, कि वाटरफॉल वगैरह हो गया। अब देखिए जो आप लोगों का पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ पे जो वो है आपका क्या, ये राष्ट्रीय उद्यान वगैरह, नेशनल पार्क हो गया या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होगी, वो हम लोग देखते हैं। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिए प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, क्या लिखोगे, प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क लिख देना इसको, ठीक है, नेशनल पार्क, प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क का आप लोग इसको लिख लीजिए, यहाँ पे कौन से हैं, ठीक। अब देखिए एक बहुत ट्रिकी चीज आपको मैं बताता हूँ, बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि वो है क्या। पहला हेडिंग आप लोग लिखेंगे, उसका नाम है गोविंद, क्या लिखोगे, गोविंद पशु विहार, और उसी को नेशनल पार्क या सेंचुरी लिखोगे। पहला क्या लिखोगे, गोविंद पशु विहार, गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, पशु विहार या इसी को नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान। पहला क्या लिखना है, गोविंद पशु विहार ऑब्लिक राष्ट्रीय उद्यान। अब देखिए ये जो है ना, ये जो गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान या सेंचुरी अभ्यारण्य भी लिख लीजिए इसको, सेंचुरी अभ्यारण्य, ये अपने आप में क्या चीज है, ये सब एक ही चीज है, ठीक है। ये पशु विहार भी है, यहीं पे राष्ट्रीय उद्यान भी, यहीं पे सेंचुरी वगैरह, ये सब एक ही चीज है। हुआ क्या था, जब स्टार्टिंग में इसको बनाया गया था 1 मार्च 1955 को, तो ये सिर्फ पशु विहार हुआ करता था, जिसको आप लोग क्या बोलते हैं, वाइल्ड लाइफ, ठीक है। यहाँ पे स्थित था, ये पुरोला घाटी है, इस इलाके में क्या था, स्थित था। तो ये जो बना था <coughs> सबसे पहले क्या लिखोगे, 1 मार्च 1955, ये 1955 में इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। क्या लिखोगे यहाँ पे, स्थापना। और ये किस रूप में स्थापित हुआ था वो लिखोगे। जब ये बना था इस वाले इलाके में जो था, तो ये स्टार्टिंग में बनाया गया था, ये किस रूप में बनाया गया था अगर आपसे पूछता है, आप लोग बताओगे पशु विहार के रूप में, यानी वन्य जीव अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में ये बना था। तो ये किस रूप में बना था, वन्य जीव अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यानी जो गोविंद पशु विहार है या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, 1955, 1 मार्च 1955 को इसकी स्थापना हुई थी और वो किस रूप में बना था, वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में। तो ये जब वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में था, बाद में गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया, राष्ट्रीय उद्यान भी घोषित कर दिया, इसमें कुछ और इलाका मिला दिया। तो जो यहाँ का इलाका है इसका जस्ट डबल, मतलब जितना था ऑलरेडी उतना ही इसको इंक्लूड करके ये पूरा इलाका बना दिया। ये वाला, ये जो पूरा इलाका है, ये पहले तो इतना ही था, फिर इसमें कुछ और इलाका ऐड किया, तो ये पूरा का पूरा इलाका किस नाम से जाना जाता है, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य। पूरा एक है, मतलब ये अलग अलग नहीं है, ये पूरा एक है, ठीक है। उसी में गोविंद पशु विहार था जो 1955 में बना था, वहीं पे राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क वगैरह बना दिया। और ये कब बनाया पूछता है, तो 1990, 1990 में इसको बनाया गया था। और जब इसकी साइट पे देख रहा था उसमें लिखा था कि गवर्नमेंट ने 1991 में इसको नोटिफाई किया। तो किताबों में जैसे विंसर ईयर बुक अगर आप पढ़ोगे वहां आपको 1990 दिखेगा, नेट वगैरह में सर्च करोगे इनकी साइट वगैरह में जाओगे वहां आपको 1990 दिखेगा, परीक्षावाणी में आपको 1980 दिखेगा। अब आपको तय करना है कि आप कहाँ की ओर जाएं, क्योंकि परीक्षावाणी का जो इस ये वर्जन है अभी जो लेटेस्ट आया उससे पहले वाले वर्जन में राष्ट्रीय उद्यान 1980 दिया हुआ है, ठीक है। और जबकि ये विंसर वगैरह में सब जगह 1990 दिया है, साइट वगैरह में जाओगे तो 1990 के समथिंग दिया, तो आप 1990 जाना। तो इसको अगला पॉइंट इसमें क्या लिखोगे, इसे यही पूरा लिखोगे, ठीक है। ये मैं ऊपर से इरेज कर रहा हूं, आप लोग नीचे को ही लिखोगे। देखो आप लोग क्या लिखोगे, इसे इसे उन्नीस सौ नब्बे, नाइनटीन हंड्रेड नाइनटी में क्या बनाया गया था, राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था, राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, बनाया गया था। अब देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं, जो गोविंद पशु विहार या राष्ट्रीय उद्यान है एक मार्च 1955 को बना। छोटा सा कुछ एरिया था, चार सौ बहत्तर, चार सौ अस्सी के समथिंग स्क्वायर किलोमीटर के समथिंग, अभी बताऊंगा उसको। उसके बाद क्या किया, इसी जो राष्ट्रीय जो पशु विहार था यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी, 1990 आते हुए इसको नेशनल पार्क बना दिया टोटल को, यानी उधर पहले वाला पशु विहार था उसी में कुछ इलाका और ऐड करके उसको क्या बना दिया गया आपका नेशनल पार्क। तो पूरा का पूरा इलाका जो कहलाता है, गूगल मैप में भी सर्च करोगे ऐसा ही लिखाएगा, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, पूरा एक ही लिखा आता है, ठीक है। अब देखिए प्रारंभ में जो इसका नाम था, इसका नाम था टोंस पशु विहार। प्रारंभ नाम लिखिए उसका, प्रारंभ नाम इसका था टोंस पशु विहार। टोंस नदी बहती है ना यहाँ पे, टोंस पशु विहार। तो बाद में पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी का नाम सुना होगा आपने, उनके नाम पे इसको क्या रख दिया गया, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान या गोविंद पशु विहार या राष्ट्रीय उद्यान करके इसको संबोधित किया गया इस वाले को। अब आता है इसके क्षेत्रफल की बात। ये है कहाँ, उत्तरकाशी में पुरोला जिले में था, मतलब पुरोला तहसील जो है उस इलाके में फैला है, इस इलाके में पूरा है। अब आता है इसके किसकी बात, क्षेत्रफल की बात। इसका जो एरिया है वो है अभी के टाइम पे समथिंग नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर। तो क्षेत्रफल लिख लीजिए, क्षेत्रफल कितना लिखोगे इस पूरे का, नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर। अब आप कहोगे सर ऐसा तो कहीं देखा ही नहीं हमने, कहीं पढ़ा ही नहीं है। ये जो नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर है ये कब टिक करोगे, जब पूरा का पूरा लिखाएगा। गोविंद वन्यजीव विहार ऑब्लिक राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य का क्षेत्रफल कितना है पूरा इंक्लूड करके पूछेगा तो आप लोग बताओगे नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर। इसको दो भागों में आपने डिवाइड करना है। एक को लिखोगे गोविंद पशु यानी गोविंद वन्यजीव विहार, पहले वाले को क्या लिखोगे, गोविंद वन्यजीव विहार जो उन्नीस सौ पचपन में बना था, वन्यजीव विहार, इसका कितना है क्षेत्रफल, विहार। और दूसरा लिखोगे गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क। अब इसको आपने जैसे ही दो भागों में कैटेगराइज किया, इन दो भागों का अगर आप कैटेगराइज करोगे तो इसको आपने क्या लिखना है, इनका क्षेत्रफल जो गोविंद वन्यजीव विहार है उसका पहले लिखोगे आप चार सौ पिचासी स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। देख लो इसको मैं ऊपर से इरेज कर रहा हूं। आप लोगों ने पहले वाले का क्या लिखना है, आपने दो भागों में कैटेगराइज किया होगा, उसके जड़ पे लिख लीजिए, पहले का लिख लीजिए चार सौ पिचासी स्क्वायर किलोमीटर यानी 485 स्क्वायर किलोमीटर, और दूसरे का कितना लिखोगे Four hundred and seventy two square kilometre. ये ऐसे है। देखो अब आपको मैं पूरा समझाना चाह रहा हूं, ऊपर से लिख दो नौ सौ अट्ठावन, यहाँ पे कितना है नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर के समथिंग है ये। अब देखिए 958 क्या है टोटल, क्या है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है उसमें, नेशनल मतलब जो वो है पार्क है, उन दोनों का मिला के कितना है नौ सौ अट्ठावन स्क्वायर किलोमीटर। उसको दो भागों में कैटेगराइज करना है, एक को चार सौ पिचासी स्क्वायर किलोमीटर, दूसरे को चार सौ बहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। जो चार सौ पिचासी वाला है उसको बोलते हैं गोविंद वन्यजीव विहार, क्या बोलते हैं इसको, गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यानी गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक। और दूसरे वाले को बोलेंगे गोविंद नेशनल पार्क। ये है जीएनपी। और वो ये ये अगर आपसे अब इंडिविजुअली पूछेगा गोविंद राष्ट्र, राष्ट्रीय उद्यान का कितना है, आप बताओगे चार सौ बहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। अगर आपसे बोलता है गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का कितना है, आप बताओगे चार सौ पिचासी स्क्वायर किलोमीटर। पूरे का पूछ देगा गोविंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और राष्ट्रीय उद्यान का कितना है, तब बताओगे नौ सौ पिचासी स्क्वायर किलोमीटर। इस राष्ट्रीय उद्यान में एक परियोजना चल रही है, उसको बोलते हैं स्नो लेपर्ड परियोजना का मैनेजमेंट होता है। तो अगला पॉइंट लिख लीजिए, इस, इस उद्यान में स्नो लेपर्ड, स्नो लेपर्ड परियोजना का क्या हो रहा है, मैनेजमेंट हो रहा है। आप लोगों को ये देखना है। अगला हेडिंग डाल लीजिए उत्तराखंड के अन्य अभ्यारण्य। देखिए हम लोगों को अगला क्या देखना है, यहाँ पे जो राष्ट्रीय उद्यान है वो है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। जैसे गोविंद वन्यजीव विहार या नेशनल पार्क है या सेंचुरी जो भी कहते हैं, वो पूरा एक है, मतलब पूरा एक हो चुका है। उसी के अंदर दो भाग है, एक को गोविंद वन्यजीव विहार बोलोगे, एक को गोविंद राष्ट्रीय उद्यान। गोविंद वन्यजीव विहार 1955 में उसी के पास, और वहीं से जो इसका एरिया बढ़ा के उसको डबल कर दिया गया, समथिंग डबल के आसपास, वो 1990 में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वो आपको कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। अब हमने क्या देखना है यहाँ पे, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। दूसरा कौन सा है यहाँ पे, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, यानी गंगोत्री नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री नेशनल पार्क है। वो कहाँ पे है, आपको जो मैप है, आपने जो गंगोत्री गोमुख वगैरह दिखा था उस इलाके में आप लोग हाईलाइट कर लेना, वहां पे इसको गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। ये कब बना था, 1989 में इसकी क्या हुई थी स्थापना, ठीक। और इसके बारे में ये विशेषता है कि उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा क्या है, नेशनल पार्क। अगर आपसे पूछता है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, आप बताओगे गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। इसका क्षेत्रफल लगभग तेईस सौ नब्बे स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक। तो दूसरा पॉइंट लिख लो, सबसे बड़ा उत्तराखंड का राष्ट्रीय उद्यान, सबसे बड़ा यूके का उत्तराखंड का राष्ट्रीय उद्यान किसके दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से, यानी एरिया वाइज। और इसका क्षेत्रफल कितना है, लगभग तेईस सौ नाइन्टी स्क्वायर किलोमीटर, तेईस सौ नब्बे स्क्वायर किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। अब देखिए, जब मैंने आप लोगों को ये आपको समझ आ गया होगा, जब मैंने आप लोगों को एक चीज पढ़ाई थी, जब जैसे आप लोग पंचप्रयाग पढ़ रहे थे, आप लोगों के समझ नहीं आता था, वो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था ट्राइंगल बनाना। आज फिर से आपको मैं कुछ ट्राइंगल बनाना सिखाता हूँ, ठीक है। देखिए आप लोग एक ट्राइंगल यहाँ बनाइए, एक उसका थोड़ा सा आप डाउनवर्ड बनाएंगे, तीसरा उससे थोड़ा सा और डाउनवर्ड बनाएंगे, चौथा थोड़ा सा और डाउनवर्ड बनाएंगे, पांचवा क्या करेंगे, इन दोनों के थोड़ा सा मिड में जैसा यहां कहीं, और अंतिम बनाएंगे आप इस छोर पे यहां कहीं। ठीक है, देखिए छह के छह आपने क्या बनाने हैं, ट्रायंगल बनाने हैं। अब आप क्या करोगे, राष्ट्रीय उद्यान लिखोगे। उत्तराखंड में कुल कितने नेशनल पार्क हैं अगर आपसे पूछता है, आप बहुत स्मार्ट तरीके से आपको पता चल गया छह ट्रायंगल दिखा रखे हैं तो राष्ट्रीय उद्यान का नंबर कितना हो गया, छह है। तो उत्तराखंड के कितने राष्ट्रीय उद्यान है पूछता है आपसे, छह है, सीधे सीधे बता दोगे। ठीक है, तो पहला वाला जो ट्रायंगल है आपका, इस ट्रायंगल को देख के आपको क्या लग रहा है, सबसे ईस्टर्न पोर्शन पे कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ये वाला स्पष्ट दिख रहा है कि सबसे ईस्टर्न साइड है। और सबसे वेस्टर्न पोर्शन पे कौन सा दिख रहा है, ये। यानी जो मैंने ट्रायंगल मिलाए हैं आप इस प्रकार से मिलाइए इनको, देखिए सबसे ईस्ट और वेस्ट लोकेशन आपको इजीली दिख सकती है। ठीक है, ये देखिए सबसे ईस्ट में कौन सा है, सबसे वेस्ट में कौन सा है, आपको इजीली ट्रायंगल दिख जाएंगे। ये पूरे के पूरे आपको इजीली समझ आ जाएंगे। अब इसमें क्या करना है आप लोगों को, ये जो सबसे ईस्ट की ओर दिख रहा है इधर लिख लीजिए चमोली, इधर आप लिखेंगे उत्तरकाशी, क्या लिखेंगे, उत्तरकाशी, ये भी क्या है, उत्तरकाशी। यहां लिख लीजिए चमोली, यहां पे आप लोग लिखेंगे नैनीताल प्लस पौड़ी प्लस, बस नैनीताल और पौड़ी लिख लीजिए, और यहां पे लिखेंगे देहरादून प्लस हरिद्वार प्लस पौड़ी। ये आपके छह क्या हैं यहाँ पे राष्ट्रीय उद्यान है। तो अगर आपसे पूछता है सबसे पूर्वी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में कौन सा है, आप लोग ये बताएंगे। सबसे वेस्टर्न की ओर आपको कौन सा दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है, यानी ये कौन सा है। तो इधर आप लोगों ने पहले वाले में क्या लिखना है, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान। गोविंद राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, पहला ट्रायंगल उत्तरकाशी में। इसका जो क्षेत्रफल है यानी इसका जो एरिया है वो आपको अब पता चल गया four hundred and eighty, four hundred and seventy two के समथिंग, 472 के समथिंग है। ठीक है, दूसरा जो है आप लोगों का वो देखिए आप लोग 72, ठीक, इसका है गोविंद स्क्वायर किलोमीटर। तो अगर आपसे ये पूछता है गोविंद राष्ट्रीय उद्यान कितने क्षेत्रफल में फैला है, 472 स्क्वायर किलोमीटर, जो आठ सौ कुछ है वो दोनों को मिला के। दूसरा आप लोगों ने वहीं पे उत्तरकाशी दिखाया, इसका नाम लिख लीजिए गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान।
और इस गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान का जो क्षेत्रफल है वो 2390 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि उत्तराखंड का सबसे बड़ा है, 2390 स्क्वायर किलोमीटर इसका क्या दिखाएंगे, क्षेत्रफल दिखाएंगे। तो बताइए गोविंद राष्ट्रीय उद्यान उत्तरकाशी में क्षेत्रफल इतना है, उत्तरकाशी में दूसरा है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, क्षेत्रफल 2390 स्क्वायर किलोमीटर। तीसरा आपका आता है, यहाँ पे आपने चमोली लिखा है, यहाँ पे लिख लीजिए वैली ऑफ फ्लावर, फूलों की घाटी, फूलों की घाटी। और जो एक गंगोत्री वाला लिखा है इसमें ईयर भी लिखना है, ठीक है। जैसे गोविंद वाले में लिखो 1990 में बना था, दूसरे वाले में क्या लिखोगे आप उन्नीस सौ एटी नाइन, 1989 वाला लिखोगे। यहाँ आता है आपका तीसरा फूलों की घाटी इस ट्रायंगल में, ये कहाँ है अगर आपसे पूछता है, इस ट्रायंगल को बता रहे हैं चमोली में है। और ये कब बना था, 1982 में। और इसका जो एरिया है बहुत कम, यानी सबसे छोटा है। अगर फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान को देखोगे सबसे छोटा है स्क्वायर किलोमीटर में 87 स्क्वायर किलोमीटर, 87.5 स्क्वायर किलोमीटर, 0.5 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। देखिए तो ये समझ आ गया, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान 1990 में इतना क्षेत्रफल उत्तरकाशी में, दूसरा गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान इतना क्षेत्रफल उत्तरकाशी में, तीसरा फूलों की घाटी चमोली में सबसे छोटा कितना सत्तासी दशमलव पांच स्क्वायर किलोमीटर। अगर आपको ये करना है तो आप एक काम कीजिए, इस ट्राइंगल को छोटा कर दीजिए ताकि आपको याद रहे, और जो उत्तरकाशी वाला है उस ट्राइंगल को आप सबसे बड़ा कर देंगे, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान ये सबसे बड़ा कर दिया इसको उत्तरकाशी, ये ऐसे भी समझ सकते हो, ठीक। अब देखिए तीसरा आता है आपका, अगला आता है चमोली में ही, इसको बोलते हैं नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। क्या बोलते हैं, नंदा देवी, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। अब इनके बारे में डिटेल कब पढ़ाऊंगा, जब इस डिस्ट्रिक्ट में हम पहुंचेंगे तभी इनके बारे में डिटेल पढ़ाऊंगा। अभी सिर्फ कहाँ है, कितना इसका क्षेत्रफल, कब बना था। ये है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान 1982 का, सेम ईयर है, ठीक, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। और इसका जो एरिया है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का वो कितना है, लगभग 624 स्क्वायर किलोमीटर, समथिंग 624 स्क्वायर किलोमीटर, 624 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, ये वाला हो गया। अब आपको नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान क्या है, आप इधर की ओर आ रहे हैं तो आपको कॉर्बेट दिखेगा। कॉर्बेट है नैनीताल और पौड़ी के आसपास फैला हुआ। तो जो कॉर्बेट है सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है जो कि 1936 में बना था। इसके आगे डैश करके लिखो 1936 में क्या हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो क्षेत्रफल है कॉर्बेट का वो है लगभग 520 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, लगभग 520 या 521 जितना भी लिखते हो, समथिंग 521 स्क्वायर किलोमीटर लिख लो। अब एग्जैक्ट पॉइंट में, ठीक है, 81, 520.8 है क्या, 521 दशमलव कुछ है, लगभग 521 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि नैनीताल व पौड़ी में 1936 में इसका क्या हुई थी, स्थापना हुई थी, ये फैला है। अब देख लीजिए जो ये है 521 का मतलब आप मत करना सर परेशानी, 520.82 कहो या 521 कहो, आधे से अधिक है इसलिए 521 लिख रखा है, ठीक है। अगला जो आता है ये जो है अपने आप में इसका क्षेत्रफल जो मैंने बताया इतना बताया कहाँ है और कब बना था ये। और अगला जो लास्ट आपका आता है ये है तीनों को, इसके बारे में आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, जिस तो देहरादून, हरिद्वार और पौड़ी में है, इसका नाम है राजाजी नेशनल पार्क। इसको लिख लीजिए राजाजी, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। ये कब बना था? 1983 में। और इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना है? समथिंग 800 एंड कुछ, यानी 820.42 स्क्वायर किलोमीटर के आसपास, 820.42 स्क्वायर किलोमीटर के समथिंग है, 420.82। तो ये हो गया आपका पूरे के पूरे राष्ट्रीय उद्यान। अभी सिर्फ इतना बताया गया है किस जिले में है, उसका एरिया कितना है, वो कब बना था, ठीक है। ये आप लोग क्या करेंगे, अपने मैप में इसको प्रॉपर तरीके से दिखाएंगे। इनकी डिटेल हम कब पढ़ेंगे, जब हम इस मतलब पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में आएंगे तब हम उसकी क्या पढ़ेंगे, डिटेल पढ़ेंगे। फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ अगले सेशन में अगले जिले के साथ। तब तक इसको रिवाइज कीजिए और होमवर्क को पूरा कीजिए। Thank you.